किसी भी सामान को खरीदने या परचेज बिल को बनाने के लिए क्विक एक्शन पे जाएँ। यहाँ परचेज पर क्लिक करें और अब क्रिएट परचेज डॉक्यूमेंट पर क्लिक करें। बिल बनाने के लिए सामने दिखाई देने वाले सभी जानकारी को भरना होगा। आइए इन्हें एक एक करके समझते हैं। इनवॉइस सीरियल नंबर में बिल के सीरियल नंबर को लिखें। रेफरेंस नंबर में आप अपने संदर्भ के लिए कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि ऑर्डर नंबर। ड्यू डेट में उस तारीख को लिखें जिस दिन तक आपको सप्लायर को परचेज के बदले पैसे देने हैं। याद रखें, यह जानकारी भरना ज़रूरी नहीं है। वेंडर नेम में सप्लायर के नाम को लिखें। यदि यह नाम पहले से सेव नहीं है तो आप नई वेंडर को ऐड कर सकते हैं। अब सामने दिखाई देने वाले जानकारी को भरें। यहाँ सप्लायर के व्यापार के नाम को लिखें। कॉन्टैक्ट पर्सन में सप्लायर से संपर्क किए जाने वाले व्यक्ति के नाम को लिखें। GSTIN को यहाँ लिखें। बाकी सभी जानकारी को भरने के बाद सेव करें। खरीदे गए सामान की जानकारी को यहाँ भरें। अगर चाहें तो नई जानकारी यहाँ से बना सकते हैं। याद रखें, हर आइटम की रेट को भरना ना भूलें। जब भी आप किसी ऐसे सप्लायर से सामान खरीदते हैं जो GST में रजिस्टर्ड नहीं है तो उस खरीदारी पे आपको टैक्स पे करना होता है। यहाँ आपको खुद से ही बिल बनानी होती है। इसे यूँ तो सेल्फ इनवॉइसिंग भी कहते हैं। यदि आपने किसी ऐसे सप्लायर से खरीदा है जो रजिस्टर्ड तो है, लेकिन खरीदे गए गुड्स या सर्विस Reverse Charge में आते हैं तो यहाँ भी आपको ही टैक्स पे करना होता है। लेकिन याद रखें, यहाँ आपको इनवॉइस बनाने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ क्लिक करें और Reverse Charge को सिलेक्ट करें। अब यह Reverse Charge की बिल बन गई है। अब अंतिम सेव पर क्लिक करें।